आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, question में बोला है कि the angle between the lines whose intercept on the axis are a comma minus b and b comma minus a respectively is. ठीक है, सो यहाँ पे क्या बोला गया है कि angle between the line जिनका इंटरसेप्ट क्या है, तो इंटरसेप्ट अपन समझे तो इंटरसेप्ट का मतलब क्या हो गया, मान लो ये कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ठीक है, जहाँ पे ये हमारा क्या होता है एक्स एक्सिस और ये होता है वाई एक्सिस। अब इंटरसेप्ट का मतलब ये हो गया कि एक लाइन अपन ड्रॉ करते हैं ऐसे, तो ये एक्स एक्सिस पे जहाँ पे इंटरसेप्ट करता है, ठीक है, इस पॉइंट को अगर हमने यहाँ पे क्या बोला है कि फर्स्ट जो लाइन है वो हमारा ए कॉमा माइनस बी पे यहाँ पे इंटरसेप्ट कर रहा है, सो एक्स एक्सिस हो जाएगा ए कॉमा जीरो और यहाँ पे वाई इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा, सो वाई इंटरसेप्ट यहाँ पे क्या बोला है माइनस बी में बोला है, इसलिए अपन ए कॉमा जीरो इसको हम यहाँ पे कर रहे हैं, तो ये जो लाइन होता वो हमारा क्या होता वाई एक्सिस को यहाँ पे कट कर रहा होता, सो वाई एक्सिस यानी कि नेगेटिव वाई एक्सिस को, सो नेगेटिव वाई एक्सिस को ऐसे कुछ कट कर रहा होगा, ठीक है, तो लाइन है वो हमारा कुछ ऐसा बन गया। ओके, अब ये जो पॉइंट है जो वाई एक्सिस वाला पॉइंट है वो क्या हो गया, so zero comma minus B, ठीक है, सो ये इंटरसेप्ट का मीनिंग हो गया। अब यहाँ पे अपन देखें तो फर्स्ट लाइन हमारा ये है जिसका इंटरसेप्ट ये था ए कॉमा माइनस बी, तो इसका स्लोप क्या हो जाएगा, so slope is equal to क्या होता है formula y two minus y one divide by x two minus x one. So यहाँ पे अपन देखें तो क्या बन जाएगा ये वाई टू हमारा क्या है सो माइनस बी और वाई वन क्या है जीरो अपॉन यहाँ पे एक्स टू क्या है हमारा, सो एक्स टू है जीरो माइनस एक्स वन क्या है ए, तो यहाँ से क्या आ गया हमारा minus b upon minus a, यानी कि क्या बन गया ये हमारा, so this is equal to b upon a बोल सकते हैं। सो इसको स्लोप वन बोल देते हैं अभी फर्स्ट लाइन का। स्लोप टू अपन निकालें यानी कि एम टू यानी कि लाइन टू का, तो उसमें हमें देखें तो यहाँ पे पॉइंट क्या है b comma minus a, so b comma minus a का मीनिंग क्या हो गया, सो एक्स कोऑर्डिनेट हमारा यहाँ पे b comma zero b comma minus a यानी कि जीरो कॉमा माइनस ए ये हो गया। सो यहाँ से अपन देखें तो ये क्या बन जाएगा हमारा, सो अगर एक्स टू वाई टू हमने इसको बोला और एक्स वन वाई वन इसको बोला तो ये क्या हो जाएगा minus a minus a minus zero whole divide by zero minus b यानी कि minus a whole divide by minus b that is a upon b बन गया ये, ठीक है। सो अब यहाँ से अपन देखें तो टेन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, अगर दोनों के बीच का एंगल निकालना है so tan theta is equal to होता है m one minus m two whole divide by one plus m one into m two होता है। तो यहाँ से अपन क्या लिख सकते हैं, सो एम वन का वैल्यू हमें क्या मालूम है, सो एम वन हमने निकाला है बी बाई ए, तो ये बन जाएगा b by a minus a by b whole divide by one plus b by a into a by b, ठीक है, ऐसा बन गया। सो यहाँ से अपन देखें तो ये टोटल टर्म हमारा बी से बी कैंसिल, ए से ए कैंसिल हो गया, तो ये क्या बन जाएगा हमारा, सो एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे एलसीएम क्या आ गया ए बी, तो ये हमारा आ जाएगा b square minus a square और ये हमारा क्या आ जाएगा वन प्लस वन यानी कि टू। सो अपन इसको क्या लिख सकते हैं b square minus a square whole divide by two a b, ठीक है। सो ये टू ए बी ये किसका वैल्यू है, सो टेन थीटा का, तो यहाँ से थीटा क्या बन जाएगा, so theta is equal to आ जाएगा यहाँ से tan inverse.
ये बन गया b square minus a square whole divide by two a b. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा? Tan inverse b square minus a square upon two a b, option three. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।